Hello friends, welcome back to my channel legal help in Hindi. Friends, आज हम बात करने वाले हैं मौलिक अधिकारों के बारे में। भारत के संविधान के भाग तीन में हमें सात तरह के मौलिक अधिकार दिए गए थे, लेकिन बाद में चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा प्रॉपर्टी के अधिकार को ख़त्म कर दिया गया। तो उसके बाद अब हमारे पास हैं कुल छः मौलिक अधिकार। तो आज हम उन्हीं छः मौलिक अधिकारों के बारे में डिटेल से जानेंगे। तो वीडियो और जानकारी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर भी जरूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आप लोग उससे अपडेट होते रहें। भारत के संविधान के द्वारा भारत के नागरिकों को कुल छः मौलिक अधिकार दिए गए हैं, जिसमें से सबसे पहला अधिकार है समानता का अधिकार, नंबर दो स्वतंत्रता का अधिकार, नंबर तीन शोषण का अधिकार, नंबर चार धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, नंबर पाँच एजुकेशन का अधिकार और नंबर छः और आखिरी अधिकार है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो चलिए बारी बारी से आर्टिकल वाइज समझते हैं इन अधिकारों के बारे में। तो सबसे पहले आता है समानता का अधिकार, जो कि constitution के Article 14 से लेकर 18 तक डिफाइन किए गए हैं। Article 14 में कानून के सामने समानता के अधिकार को बताया गया है। Article 14 कहता है कि राज्य के किसी भी क्षेत्र में किसी भी नागरिक के साथ कानून की समानता रखी जाएगी, कानून के सामने उन्हें समान नज़रों से देखा जाएगा, उनके साथ किसी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा। यानी कि जो भारत के कानून है वो सभी नागरिकों के लिए एक समान होंगे। उसके बाद आता है आर्टिकल 15। आर्टिकल 15 हमें धर्म, जाति, नस्ल और जन्म स्थान के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव करने से मना ही करता है। भारत के किसी भी राज्य में किसी भी क्षेत्र से आए हुए किसी भी व्यक्ति के साथ जाति या धर्म को लेकर या जन्म स्थान को लेकर किसी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा। आर्टिकल 15 सभी नागरिकों को एक समान नज़रों से देखता है। उसके बाद आता है आर्टिकल 16। आर्टिकल 16 अवसर की समानता का अधिकार देता है। अवसर की समानता का अधिकार का मतलब ये होता है कि किसी भी व्यक्ति के साथ जन्म जाति, धर्म या जन्म स्थान के आधार पर सरकारी नौकरियां देने या ना देने का जो अवसर है वो एक जैसे दिए जाएंगे। किसी के साथ किसी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा। फिर आता है आर्टिकल 17, जो कि छुआछूत को ख़त्म करने की बात करता है। आर्टिकल 17 कहता है कि भारत के सभी नागरिक एक समान होंगे, उनके साथ उनकी जाति या धर्म को लेकर किसी तरह का छुआछूत या भेदभाव नहीं किया जाएगा। फिर है आर्टिकल 18, जो कि समानता के अधिकार में आखिरी नंबर पर है और ये उपाधियों को ख़त्म करने की बात करता है। आर्टिकल 18 कहता है कि उपाधियां सिर्फ सेना में दी जाएंगी या फिर एजुकेशन फील्ड में दी जा सकती हैं। उसके अलावा किसी भी तरह की कोई उपाधि किसी भी पर्सन को नहीं दी जाएगी। अगर किसी पर्सन को विदेश से कोई उपाधि मिलती है तो वो भी राष्ट्रपति की अनुमति के बिना नहीं ले सकेगा। तो ये भी हमने जाने समानता के अधिकार जो कि आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 तक डिफाइन किए गए हैं। अब हमारा जो दूसरा मौलिक अधिकार आता है वो आता है स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि आर्टिकल 19 से लेकर 22 तक बताए गए हैं। तो स्वतंत्रता के अधिकार में सबसे पहला अधिकार आता है विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का। तो भारत में रहने वाले सभी नागरिकों को विचार करने का, भाषण देने का और दूसरे के विचारों को प्रचार प्रसार करने की स्वतंत्रता दी गई है। फिर दूसरी स्वतंत्रता है शांतिपूर्वक सभा और सम्मेलन करने की स्वतंत्रता। तो भारत में रहने वाले सभी नागरिकों को ये स्वतंत्रता है कि वो किसी भी तरह की सभा बुला सकते हैं, सम्मेलन कर सकते हैं, बशर्ते वो शांतिपूर्वक होनी चाहिए, बिना किसी शस्त्रों के होनी चाहिए। तो इस तरह की जो आ, सम्मेलन है कराए जा सकते हैं। इसी के अंदर व्यक्तियों को जुलूस निकालने और प्रदर्शन करने की भी स्वतंत्रता दी गई है। लेकिन अगर राज्य को ऐसा लगता है कि इस जुलूस से या इस प्रदर्शन से आ, समाज की शांति भंग हो सकती है या किसी तरह का नुकसान हो सकता है, तो राज्य को ये शक्तियाँ दी गई हैं कि वो इस तरह की स्वतंत्रता पर रोक लगा सकती हैं। अगला पॉइंट है समुदाय और संघ बनाने की स्वतंत्रता। तो भारत के नागरिकों को ये स्वतंत्रता भी दी गई है कि वो किसी भी तरह का समुदाय या फिर संघ का निर्माण कर सकते हैं। लेकिन इस तरह के समुदाय या संघ की आड़ में अगर कोई व्यक्ति किसी तरह की कॉन्स्पिरेसी करता है जिससे कि राज्य को खतरा है या फिर राज्य की शांति का भंग होने का खतरा है, तो इस तरह का संघ और समुदाय नहीं बनाए जा सकेंगे। अगली स्वतंत्रता है बिना किसी रोक टोक के पूरे भारतवर्ष में भ्रमण यानी कि घूमने की स्वतंत्रता। तो भारत के सभी नागरिकों को ये अधिकार प्राप्त है कि वो बिना किसी रोक टोक के पूरे भारतवर्ष में कहीं भी घूम फिर सकते हैं। अगली स्वतंत्रता है भारत के किसी भी जगह पर रहने की स्वतंत्रता। तो भारत के नागरिकों को ये भी अधिकार दिया गया है कि वो अपनी मर्जी से स्थायी रूप से या फिर अस्थायी रूप से भारत के किसी भी क्षेत्र में रह सकते हैं या फिर बस सकते हैं। अगला आता है नौकरी करना या आजीविका या कारोबार करने की स्वतंत्रता। तो संविधान के द्वारा सभी नागरिकों को ये अधिकार दिए गए हैं कि वो अपनी मर्जी का कोई व्यवसाय कर सकते हैं, नौकरी कर सकते हैं और कहीं भी कर सकते हैं। उनकी इस स्वतंत्रता पर कोई किसी तरह से प्रतिबंध नहीं लगा सकेगा। और इतना ही नहीं, संविधान के आर्टिकल 20 के अंदर जो भारत के अपराधी हैं उनको भी कुछ मौलिक अधिकार दिए गए हैं। जैसे कि किसी भी अपराधी को एक अपराध के लिए दो बार सजा नहीं दी जाएगी। एक अपराधी को उसके अपराध के लिए उस समय जो भी कानून लागू होगा उसी के हिसाब से सजा दी जा सकेगी। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि जो पहले कानून था उसके हिसाब से सज़ा दे दी जाए या फिर सज़ा देने के बाद कानून में अगर कोई बदलाव होता है तो उस अपराधी की सज़ा को उस हिसाब से बदल दिया जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा।
उस पर्टिकुलर समय पर जब अपराध हुआ उस समय क्या कानून था उसी के हिसाब से उसको सजा दी जाएगी। ये अपराधी का मौलिक अधिकार है। और सबसे ज़रूरी बात कि किसी भी अपराधी को कोर्ट में उसी के खिलाफ गवाही देने के लिए कभी भी मजबूर नहीं किया जाएगा। फिर आता है आर्टिकल 21। आर्टिकल 21 कहता है कि भारत में रहने वाले सभी नागरिकों को अपने प्राणों की, अपने बॉडी की संरक्षण करने की स्वतंत्रता होगी। भारत में रहने वाले किसी भी नागरिक को ये अधिकार होगा कि वो अपने प्राणों की रक्षा कर सके। अब उन्हें उनके जीवन और वैयक्तिक स्वतंत्रता से किसी भी तरह से वंचित ना रहना पड़े। इसके अलावा आर्टिकल 21 में ये भी बताया गया है कि भारत में रहने वाले सभी बच्चे 6 से 14 साल तक की आयु के बच्चों को मुफ्त में निःशुल्क शिक्षा प्रदान करी जाएगी। फिर आता है आर्टिकल 22, जो कि किसी की गिरफ्तारी पर रोक लगाता है। अगर किसी व्यक्ति को मनमाने ढंग से हिरासत में लिया जाता है तो उस व्यक्ति को जो गिरफ्तार हुआ है उसे तीन तरह के अधिकार दिए गए हैं। तो पहला तो ये है कि उस व्यक्ति को जिसे गिरफ्तार किया गया है उसे कारण बताना होगा कि उसे गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है। दूसरी स्वतंत्रता ये कि उसे 24 घंटे से ज़्यादा लॉकअप में नहीं रखा जाएगा, 24 घंटे के अंदर उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा। और तीसरी स्वतंत्रता ये कि उसे अपनी पसंद का वकील चुनने की स्वतंत्रता दी जाएगी। अब आते हैं अपने चौथे मौलिक अधिकार की तरफ, जो है शोषण के खिलाफ अधिकार, जिसे आर्टिकल 23 से लेकर 24 में डिफाइन किया गया है। आर्टिकल 23 में बेगार या फिर जबरदस्ती से कराई गई श्रम पर रोक लगाया गया है। आर्टिकल 23 ये कहता है कि किसी भी व्यक्ति से उसकी मर्जी के खिलाफ काम नहीं कराया जाएगा या फिर उसे बंधुआ मजदूर नहीं बनाया जा सकता। अगर कोई ऐसा करता है तो ये एक दंडनीय अपराध होगा। उसके बाद आर्टिकल 24 बाल श्रम की बात करता है। 14 साल से कम आयु के बच्चे से किसी तरह का काम नहीं कराया जा सकता। किसी भी खान में काम करना या फिर कोई भी ऐसा काम जिसमें जोखिम है, 14 साल से कम उम्र के बच्चे से नहीं कराया जाएगा। अब बढ़ते हैं अपने चौथे मौलिक अधिकार की तरफ, जो कि है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जिसे आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक में डिफाइन किया गया है। आर्टिकल 25 किसी भी व्यक्ति को सार्वजनिक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए अपने धर्म का अनुसरण करने का, उसे धर्म को अपनाने का, प्रचार प्रसार करने का अधिकार दिया गया है। आर्टिकल 25 ये भी प्रोविजन करता है कि जो हिंदू धर्म के मंदिर होते हैं उसमें किसी तरह का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। हिंदू धर्म की सभी जाति के लोगों को मंदिर में आने जाने पर रोक नहीं लगाई जाएगी। इसके बाद आर्टिकल 26 धार्मिक मामलों का प्रबंध करने की स्वतंत्रता देता है कि वो किसी भी तरह की धार्मिक संस्थाओं का निर्माण कर सकती हैं, धर्म के संबंध में किसी भी मामले का निपटान कर सकेंगी, चल या अचल संपत्ति को खरीद सकेंगी, और उस तरह की प्रॉपर्टी जो उन्होंने खरीदी है उसका संचालन भी कानून के अनुसार कर सकेंगे। और इसी तरह से आर्टिकल 27 में ये प्रोविज़न किया गया है कि इस तरह की इनकम जो कि धार्मिक संस्थाओं पर खर्च होगी या वहाँ से इकट्ठी होगी वो किसी भी तरह के टैक्स से फ्री कर दी जाएगी। फिर आता है आर्टिकल 28 जो कि हमें ये बताता है कि ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जहां पर हमें एजुकेशन दी जाती है उस ऑर्गेनाइजेशन में किसी भी धर्म विशेष के बारे में शिक्षा नहीं दी जाएगी और ना ही ऐसे किसी संस्था में किसी स्टूडेंट को ऐसी आ, किसी धर्म की शिक्षा लेने के लिए मजबूर करेगा। उसके बाद आता है आर्टिकल 29 जो कि हमें ये अधिकार देता है कि किसी भी वर्ग या जाति से आया हुआ व्यक्ति अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को सुरक्षित रख सकता है, इसे उसका पूरा अधिकार होगा। ये हमें ये भी अधिकार देता है कि किसी भी यूनिवर्सिटी, स्कूल या कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा। उसके बाद आता है आर्टिकल 30 जो कि हमें यह अधिकार देता है कि कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी भाषा और धर्म की रुचि के अनुसार से किसी भी एजुकेशनल संस्था का निर्माण कर सकता है और उसे सुचारू रूप से चला भी सकता है।
अब इसके बाद आता है हमारा छठा और आखिरी मौलिक अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि आर्टिकल 32 में डिफाइन किया गया है। ये अधिकार नागरिकों के मौलिक अधिकारों को सुचारू रूप से चलाने के लिए उन पर किसी तरह का रोक या अंकुश न लगाया जा सके, इसलिए मौलिक अधिकारों में शामिल किया गया था। इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों पर रोक लगाई जाती है, उसे छीना जाता है, तो वो सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट की शरण में जा सकता है और अपने मौलिक अधिकारों की सुरक्षा कर सकता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमने भारत के संविधान के द्वारा दिए गए मौलिक अधिकारों के बारे में बात की। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बटन को भी ऑन रखिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आप उससे अपडेट होते रहें।